नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूजवल इंडिया आपके साथ मैं हूँ काजोल नरायन इस वक्क की बड़ी ज़ानकारी करों करेंगे मत्रा से इस वक्क की बड़ी खबर मिल रही है ओमनी कार और ट्रक की आमने सामने की जोरदार टक्कर हो गई इस सड़क हादसे में चार लोगों की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई है तीन लोग गंबी रूप से घायल बताये जा रहे हैं कार सवार बदाईयों से बाला जी जा रहे थे बड़ी जानकारी इस वक्की मतुरा से मिल रही है जहाँ पर सड़क हादसे में चार लोगों की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई जिसमें दो महिलाएं भी बताई जा रही है तीन लोग अंबी रूप से घायल है जिनने तुरंत अस्पताल में भरती कराये गया है ये बड़ी जानकारी इस वक्की और जादा बेट के लिए मेरे से योगी सुरेश मेरे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए है मतुरा से सुरेश क्या आपको जानकारी मिर रही है इस खबर को लेकर जी मैं आपको बता दूँ ये सुरे का मामला है जब मतुरा के ठाना राया चेतर में कोयलपुर गाउ के रेली फाटक के पास ये दुखा दास्ता हुआ है जिसमें एक ओमनीकार सवार में कुछ लोग बजायों के रहने वाले थे जो की बाला जी जा रहे थे जिसमें चार लोग शिम्रन, काजल, रोहित और मनीष ये सब लोग जिनकी मौत हो गई है मोकेपरी वही ती है लोग गायने जिनने पुलिस ने वर्तिकर आया है वही जो मृत्त थे उसके पोस्मानों के लिए बेच जया है और जिस तरह से वहां पर चुकी रोड ब्लॉक हो गया था तो उसको पुलिस ने खुलवा दिया है अभी वहां से लिवस्ता सुशारू चल रही है रोड की लेकिन अभी तक जिस तरह से जो लोग जिसमें मौत हुई है उन लोगों के परेजर अभी या नहीं आ पाए बिल्कुल सुरेश यह जो घायल लोग बताये जारेन की स्थिप्रीक फिलाल क्या है और क्या जो ट्रक ड्राइवर था उसे हिरासत में लिया गया है बिल्कुल सुरेश हम लगातार देखते हैं कि बढ़ते सड़क हाथसों को रोकने के लिए हम सड़क सुरक्षा सफता चलाते हैं अभी हाल ही में जो सड़क सुरक्षा मा था उसकी शिर्वात होती उसके बाद भी जो सड़क हाथ से लगातार बढ़ते जा रहे हैं क्या चौक्सी इतनी पुलिस की दिखाई नहीं दे रही है और ये गटना भी कही न कहीं सेज रफसार और नींद की जट्की आने की कारणी सामने आए जिसमें चार लोगों की मौत हुई है तीन लोग खाए ले और ये सभी बाला जी जा रहे थे बगवान बजरंगुली के दर्शन करने को लेकिन उससे पहले ही मत्रवा में इस तरह की दर्दरा गटना हुई है जिसमें चार लोग मौत के गाल में थमा गए अभी पूरी तरह से चुकि पुलिस में जांच कर रही है कि मामले की गटना की पूरे तप्च्य क्यादे गटना किस कारण हुई लेकिन अभी सिर्फ जो जानकारी मिल पाई है वो सिर्फ नीज की जट्की और रफस्तार की वाज़े से घटना का होना पाया जाए जाए तो मत्रवा में ये भीशन सरक हादसा हो गया जहां पर मौके पर ही चार लोगों की मौत हो गई है तीन लोग गंभी रूप से घाल बताया जा रहे है ट्रॉक ड्राइवर जो है वो मौके से फरार है फिराल पर उसका कहना है कि जल्दी उसे हिरासत में लिया जाएगा फिराल फिले इतना ही